अब को पता है एक्जाम जो आपका वोले बंत को होने वाला है और अभी मेरे दो दिन जूनियर और एक मेरे बहुत ही क्लूज फ्रेंड का फोन आया वोड़ाय पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, एक्जॉस्ट्र फिलो रहा है, मेरे खाल से ये सब लोगों को फिलो रहा होगा तो ये बहुत ही common सी चीछय है जो एक्जाम के 1-2 ऐपते पहले लोगों को फिलोती, तो डरने वाले कोई बात नहीं है आप एक minimum hour को fix करें वो 4 hour हो सकता है 3 hour हो सकता है 6 hour हो सकता है 7 hour हो सकता है और उतनी ही time में जितना पढ़ाई हो सकता है effectively आप उसको करें for next one week क्योंकि आज जो date है that is 8 August 3 से 4 दिन है न क्योंकि बहुत बार क्या होता न आप इतने ज़्यादा restless हो जाते हैं last time पे क्या आप बैठते हैं कि आज तो 14 गंटा 16 गंटा पढ़ोंगा और 1-2 गंटे में exhaust होके सो जाते हैं तो मेरी यही आप से सला रहीगी एक optimum hour की बात करें तो 6 to 8 hour is more than enough और 6 से 8 गंटे बिना कोई tension के पढ़ाई करें लास्ट टाइम में कोशिस करें जो previous year question है वो वाला topic ना छूटे अगर वो topic अभी भी कमजोर है अभी भी बहुत टाइम है एक topic को strong करने में max to max half an hour लगता है उसके detail को पढ़ने में 15 minute लगता है और 15 minute concept पो grasp करने में तो आप वो question जागे के सही कर सकते हैं इसलिए panic बिल्कुल भी ना करें panic होईएगा मैंने अपना neat easy का result इसी panic attack के वज़े से बहुत ही गड़बड कर दिया था preparation बहुत अच्छी थी greatest में बहुत अच्छा माक साता था but main जो मेरा एक्जाम था उसमें बहुत ही गंदा था उसके comparison में और उसका कारण था यही panic attack तो इसलिए बता रहा हूँ बिल्कुल भी panic ना हो जो हो ना होगा हो हो गाई अभी तक इतना पढ़ना था आप लोगों ने पढ़ लिया best of luck six hour day for next two to three days have a great day